दोस्तों वैसे तो Redmi अपने नए नए फ्लैगशिप फ़ोन को मार्केट में लॉन्च करते ही रहता है, लेकिन दोस्तों Redmi ने इसी बीच अपना एक न्यू फ्लैगशिप स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है Redmi K30 Pro। दोस्तों ये इंडियन मार्केट में Poco F2 Pro के नाम से भी जाना जाएगा। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में Redmi K30 Pro का करेंगे रिव्यू, जानेंगे क्या है इसमें खास। दोस्तों उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा देना, जिससे आप हमारी लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों वीडियो को बिना स्किप करते हुए पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि हम वीडियो सिर्फ पैशन के लिए बनाते हैं। दोस्तों आज की हम इस वीडियो में यही इसी स्मार्टफोन का जिसका नाम है Redmi K30 Pro, इसके स्पेक्स की बात करेंगे और बारी-बारी से आपको इस फ़ोन की सारी डिटेल बताएंगे। दोस्तों पहले बात करते हैं डिस्प्ले की। दोस्तों इसमें जो डिस्प्ले लगा हुआ है वो है 6.67 इंचेस का, जो कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जो कि कैपेक्टिव टच स्क्रीन टाइप का है, एमोलेड है। दोस्तों ये बात आप ध्यान रखिएगा। दोस्तों रिजोल्यूशन की बात करें दोस्तों तो इसका रिजोल्यूशन है 1080 इंटू 2400 पिक्सल का इसका रिजोल्यूशन है, जो कि बहुत ही बेस्ट रिजोल्यूशन माना जाता है। दोस्तों दोस्तों प्रोटेक्शन की बात करें डिस्प्ले की तो दोस्तों इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 लगा हुआ है, जो कि दोस्तों डिस्प्ले का H D R ten plus quality है। दोस्तों माइंड ब्लोइंग क्वालिटी है डिस्प्ले की। अब दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की। दोस्तों एंड्रॉयड 10.0 और दोस्तों जो इसमें एम आई यू आई 11 लगा हुआ है, जो कि इसका सबसे खास फीचर्स माना जा रहा है। दोस्तों प्रोसेसर की बात यहाँ पर करते हैं तो दोस्तों इसमें प्रोसेसर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon 865 का, जो कि अभी बहुत ही कम स्मार्टफोन में ही लॉन्च हुआ है। दोस्तों आइए सीपीयू की बात करते हैं। दोस्तों इसमें सीपीयू लगा हुआ है ऑक्टा कोर 2.84 गीगाहर्ट्ज़ का, जो कि बहुत ही अच्छा है आपके मामले में। अब दोस्तों आइए जीपीयू की बात करते हैं। दोस्तों इसमें एड्रीनो 650 लगा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा जीपीयू के लाइन में माना जाता है। दोस्तों मेमोरी की बात करते हैं। दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपको इम्पोर्टेंट चीज़ बताता हूँ। दोस्तों ये जो Redmi K30 Pro है ये आपको तीन वेरिएंट में मार्केट में देखने को मिलेगा। दोस्तों जो पहला वेरिएंट है वो है six G B RAM plus one hundred twenty eight G B की इंटरनल स्टोरेज, यह है पहला वेरिएंट। दूसरा वेरिएंट है दोस्तों वो है एट जी बी की रैम और one hundred twenty eight G B की इंटरनल स्टोरेज।
ये है दूसरा वेरिएंट। अब तीसरे वेरिएंट की दोस्तों बात करते हैं तो दोस्तों ये है eight G B RAM plus two hundred fifty six G B internal storage का, ये है तीसरा वेरिएंट। अब दोस्तों इन तीनों वेरिएंट का प्राइस मैं लास्ट में आपको बताऊंगा आपको। अब दोस्तों चलिए बात करते हैं कैमरे की। दोस्तों इसमें क्वाड कैमरा सेटअप है जो कि आप थंबनेल में देखेंगे, ये काफ़ी खूबसूरत कैमरा है। दोस्तों इसमें पहला कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का जो आपके लिए प्राइमरी कैमरा का काम करेगा। और दोस्तों जो दूसरा कैमरा है वो है पाँच मेगापिक्सल का जो कि आपके लिए टेलीफोटो मैक्रो लेंस के आ, काम करेगा आपके लिए, जो कि बहुत ही खास एक्सपीरियंस है कैमरे के लिए। अब दोस्तों तीसरा कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए यूज़ किया जाएगा। और दोस्तों जो चौथा कैमरा है वो है डेप्थ सेंसर के लिए। अब दोस्तों आइए बात करते हैं बैटरी की। दोस्तों इसमें बैटरी लगा हुआ है forty seven hundred M H का जो कि काफ़ी अच्छा बैकअप आपको देगा। दोस्तों ये फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है और ये आपको 33 वाट के चार्जर के साथ भी मिल जाएगा। दोस्तों ये आपके फ़ोन को लगभग एक घंटे में फुल चार्ज कर देगा। दोस्तों आइए बात करते हैं सेल्फी की। दोस्तों इसमें पॉपअप कैमरा है जो कि इसका सबसे खास फीचर्स माना जा रहा है। दोस्तों ये कैमरा का है, ये जो है ये 20 मेगापिक्सल का कैमरा है जो कि वाइड एंगल के लिए खास कर बना है दोस्तों। अब दोस्तों आइए मैं इन तीनों वेरिएंट का प्राइस आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये जो प्राइस बताऊंगा मैं ये तीनों इंडियन करेंसी में बताऊंगा। दोस्तों जो पहला वेरिएंट था six G B RAM plus one hundred twenty eight G B internal storage का, उसका प्राइस है forty one thousand two hundred fifty. ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों जो दूसरा वेरिएंट है eight G B plus one hundred twenty eight G B RAM का, वो है forty five thousand five hundred. और दोस्तों जो तीसरा वेरिएंट है वो है eight G B plus two hundred fifty six G B की इंटरनल स्टोरेज, उसका प्राइस है फिफ्टी थ्री थाउजेंड। दोस्तों ये फ़ोन काफ़ी कॉस्टली है। तो दोस्तों यही कुछ कहानी थी आज की वीडियो की। तो दोस्तों कैसा लगा आपको Redmi k30 Pro, दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आज की वीडियो में हम बस आपके लिए इतना ही कुछ लेके आए थे। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो, जो कि बात ये मैंने पहले कह चुकी है। तो दोस्तों तब तक के लिए चलते हैं, see you, have a good day and bye bye, stay home stay safe.